आजकल देश में हर तरफ बारिश का मौसम है बारिश के वज़े से परियावरन में नमी बनी हुई है पिकनिक जैसा माहौल है हलाकि ये बारिश की बुन्दे गर्मी से तो रहत दिलाती है लेकिन साथ ही कुछ बिमारेों को भी अमंत्रित करती है यदि मांसून के दोरान बार हम इस वीडियो में जानेंगे तो चलिए शुरू करते हैं हमारी खास पेशकश मांसून के दोरान हमारा पाचन तंत्र बहुत कमजोर हो जाता है इस वज़े से खाय हुए आहर का पाचन मुश्किल से हो पाता है इसलिए बहुत आसानी से स्वास्त समस्याएं उत्पन होने लगती है इनी कारणों से अपने आहार में आलू फेंडी और फुल गोबी को जगह ना दे गलियों में विक्र है नूडल्स चाट आधी को भी बिल्कुल नहीं खाना चाहिए क्योंकि इन्हें गंदे पानी में उबाला जाता है साथ ही इसमें धेर सारा मसाला सौस और और नमी की कारण बहुत आसानी से पनपते है इसलिए इन्हें भी नहीं खाना चाहिए अगर आप इन्हें खाना ही चाहते है तो सबसी को अच्छी तरह से गुन-गुने पानी से धोकर ही खाए बारिश के समय समोसा और कचवरी को हम कैसे भूल सकते है लेकिन इन में इस्तिमाल की जाने वाली सामगरी खाकर आपको ऐसे डिटी पेट का इंफेक्शन डाइरिया जैसी समस्याएं हो सकती है समोसा बनाने के लिए खराब और गंदी आलू का इस्तिमाल किया जाता है इसलि इसी में एंटी ऑक्सिडेंट्स पाया जाते हैं यह एंटी ऑक्सिडेंट्स वाइरल एजन्स होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिकार प्रनाली को मजबूत करते हैं बारिश के मौसम में बिमारिया बहुत तेजी से फैलती है इन दिनों बिमारियों से बचने के लिए सबसे आसान तरीका ये है कि आप स्ट्रीट फूट से परहस करें, ज्यादा तली फूरी चीजों से भी दूरी बनाये रखें और हेल्दी रहें.